नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिर्फ बैंक निफ्टी के बारे में। बैंक निफ्टी के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कल का ट्रेडिंग सेशन बैंक निफ्टी के लिए कैसा रह सकता है, प्लस आगे आने वाले दिनों में बैंक निफ्टी कैसा बिहेव कर सकता है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो हम इस पर्टिकुलर वीडियो में सिर्फ बैंक निफ्टी के बारे में ही समझ रहे हैं, क्योंकि निफ्टी थोड़ा सा सबको ज़्यादा समझ में आ गया है, बट बैंक निफ्टी में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूँ जो आपको फोकस करने चाहिए, जो कि आपका कल से जो बेसिकली आपकी ट्रेडिंग सेशन स्टार्ट होगा, वेडनेसडे का ट्रेडिंग सेशन रहेगा, परसों एक्सपायरी और मार्च के मंथ में बैंक निफ्टी कैसा बिहेव कर सकता है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। बट सबसे पहले ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं। Over the night global market ऊपर से उनमें भी एक सेल ऑफ देखने को मिला था। अगर मैं यहाँ पे नैस्डैक का चार्ट दिखाता हूँ आपको कि कल जिस लेवल पे ये ट्रेड कर रहा था तो एक ब्रेकआउट इंडिकेशन दे रहा था, बट जो क्लोजिंग आई वो नेगेटिव क्लोजिंग आई। पूरा इसने जो ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि ये आपका ये जो ब्रेकआउट लेवल बन रहा था तो इसने ये नेगेटिव क्लोजिंग आके दी है। और अगर आपको चार्ट पे मैं दिखाऊँ यहाँ पे, तो ये आप चार्ट देखो इसको, तो ये पूरा ऊपर से इसने क्या किया है, करेक्शन दिखाया। आप देख सकते हो यहाँ पे ये चार्ट है, ठीक है, आपको दिखेगा ये एक गैप अप ओपनिंग हुई, गैप अप ओपनिंग के बाद ये नीचे आया, फिर यहाँ से ऊपर गया और फिर ये पूरे दिन गिरता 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 इसने पूरा गैप फिल कर दिया, यानी ये जो गैप बनाया था ये फिल कर दिया। तो नॉर्मली रेजिस्टेंस के पास ऐसा अगर होता है तो वहाँ पे रेजिस्टेंस मार्केट ले लेता है, ठीक है। तो नॉर्मली ऐसा अगर ये ब्रेकआउट होता तो ये ऐसा नहीं करता, ये मूवमेंट करता चला जाता, बट इसने रेजिस्टेंस फेस किया है, इसलिए ऐसा हुआ है कि ऊपर से ये नीचे गिर गया है। और ये जो बेसिकली ट्रेंड लाइन बनी है इसकी, ये जो डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन है इसको हम कह सकते हैं, तो कुछ इसको रेजिस्टेंस फेस कर रही है। इसका मतलब ये है कि ये डाउन साइड रिस्क अभी भी इसकी खुली हुई है। तो डाउन साइड रिस्क अगर इसकी खुली हुई है तो जाहिर सी बात है हम भी नीचे जा सकते हैं। और इस बार मेरे को ऐसा लगता है कि बैंक निफ्टी थोड़ा ज़्यादा पार्टिसिपेट कर सकता है सेलिंग में। क्यों? क्योंकि बैंक निफ्टी ने अभी तक, निफ्टी ने हमारा 200 डे मूविंग एवरेज टेस्ट कर लिया है, बट बैंक निफ्टी ने अगर देखा जाए तो यहाँ पे आप देखोगे, देखो 50 डे मूविंग एवरेज के आसपास इसने रेजिस्टेंस लिया एग्जैक्टली, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं 200 डे मूविंग एवरेज लगाता हूँ तो ये आप देख सकते हो ये अभी तक टेस्ट नहीं हुआ है, जबकि निफ्टी ने टेस्ट कर लिया। तो निफ्टी हो सकता है आपको थोड़ा धीरे नीचे जाता हुए दिखाई दे, बैंक निफ्टी थोड़ा सा फास्ट जा सकता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ है, अगर आप थोड़ा सा बैंक निफ्टी पर फोकस करोगे तो आपके लिए ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है 42,000 का। जब तक इसके ऊपर क्लोज नहीं देगा मैं प्योरली बुलिश नहीं होऊंगा, मैं यहाँ पे बेयरिश ही रहूँगा, क्योंकि मुझे एक्सपेक्टेशंस है कि यहाँ से ये दोबारा से ये करेक्शन दिखा के इस बार 200 डे मूविंग एवरेज इस तरीके से ये टेस्ट कर सकता है, ठीक है। और अगर इस बार ये नीचे आता है तो थोड़ा सा एग्रेसिवली ये नीचे आ सकता है, इस चीज़ को आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ है, अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे भी फोकस करोगे तो ये जो नेगेटिव ट्रेंड लाइन है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। यहाँ से ये अगर आप ट्रेंड लाइन खींचते हो ठीक है, तो ये यहीं कहीं पे आ रही है जहाँ पे ये लास्ट हाई बना था, यानी आपके लिए forty one seven hundred, forty one eight hundred ये आपके लिए एक रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस के पास मार्केट यहाँ पे मल्टीपल रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। एक तो 42,000 का रेजिस्टेंस, दूसरा यहाँ पे 50 डे मूविंग एवरेज। अगर मैं इसको यहाँ पे एक और लगा लेता हूँ, ऐसा करता हूँ, ठीक है, इसको हम ग्रीन कलर में कर देते हैं, ठीक है। देखो 50 day moving average plus downward trend line plus आपका 42 एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस, यानी मल्टीपल रेजिस्टेंस यहाँ पे बने हुए हैं। तो मल्टीपल रेजिस्टेंस पे या तो ब्रेकआउट आएगा तो वो स्ट्रॉन्ग आएगा, या फिर ये यहाँ से ब्रेकडाउन आएगा तो भी स्ट्रॉन्ग आएगा। ब्रेकडाउन के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है वो चीज़ मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे मैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलता हूँ, ठीक है। अब आप यहाँ पे ये लाइनें हटा देता हूँ जिसकी वजह से आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। ये हमारी डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि अगर आप 15 डे मूव टाइम फ्रेम पे जाते हो तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि है आपका 41,250 का, यानी जहाँ पे इसने ये लास्ट ट्रेडिंग सेशन में सपोर्ट लिया था, ठीक है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन का जो लो बना था ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर ये ब्रेक होता है तो पहला टारगेट आपके पास सीधा सीधा है 41,150 का, दूसरा टारगेट है आपका 41,000 का, और अगर 41,000 के नीचे ये सस्टेन किया तो फिर सीधा आपके पास टारगेट है 40630 का, और फिर उसके बाद है गैप, ठीक है, 40417। यानी अगर 41,000 के नीचे ये ट्रेड करना स्टार्ट करे तो आप एक पोजिशनल शॉर्ट भी बना सकते हो 40,400 के टारगेट के लिए, ठीक है। इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया, यानी 41,000 के नीचे आपको एक्सट्रीमली बेयरिश यहाँ पे होता हुआ दिखाई देगा बैंक निफ्टी, और उसके नीचे की क्लोजिंग आती है तो, तो फिर आपको समझ लीजिए कि आपको सीधा सीधा ये 600 से 700 पॉइंट के टारगेट दे सकता है, ठीक है। एक बार मैं यहाँ से लाइनें ये दोबारा से हटाता हूँ और आपको दोबारा से यहाँ पे दिखाता हूँ। आपको करना क्या है, 41,250 के नीचे आपको शॉर्ट करना है, ठीक है। 41,250 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है, शॉर्ट करना है। एग्रेसिव शॉर्ट आपको कब करना है, जब ये 41,000 के नीचे चला जाता है, और 41,000 के नीचे ये चला गया तो आपका एग्रेसिव शॉर्ट होगा और टारगेट आपका जो होगा वो होगा सीधा सीधा पहला 40,500 का, ठीक है, क्योंकि इसके नीचे बड़े टारगेट हैं। 40,500 का पहला टारगेट और दूसरा टारगेट आपके पास होगा 40,000 का, ठीक है। और 40,000 के नीचे अगर ये क्लोज देना स्टार्ट किया तो फिर आपके पास जो टारगेट होगा 39,300 का, जो कि 200 डे मूविंग एवरेज है, ठीक है। तो ये टारगेट मुझे लगता है कि मार्च के मंथ में आ सकते हैं अगर ये 41,000 के नीचे क्लोज देना स्टार्ट किया, क्योंकि फिर ये वीकनेस दिखा सकता है। और नॉर्मली मैंने आपको बोला है कि जब भी रेजिस्टेंस के पास अगर मार्केट मतलब जाता है और रेजिस्टेंस फेस करता है तो चांसेस वेरी हाई कि वो नेगेटिव ट्रेंड के लिए दोबारा से तैयार हो रहा हो रहा है, ठीक है ना। बिकॉज क्योंकि पिछले कुछ दिन में मार्केट बहुत तेज़ी से नीचे आया था तो एक पुल बैक पेंडिंग था, तो ये पुल बैक आ गया है। अभी भी जो प्राइस एक्शन चल रहा है वो नेगेटिव ही चल रहा है। आपका लोअर लो लोअर हाई का फॉर्मेशन है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे हाई बना, फिर लो बना, फिर ये आपका हाई है, फिर आपका ये लो, फिर हाई, फिर ये लो, फिर हाई, फिर ये लो। यहाँ पे इसने ये सपोर्ट लिया है। अब ये हो सकता है यहीं से दोबारा से नीचे की तरफ जाने की कोशिश कर सकता है। तो इतना आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा कि इतना कोई मार्केट बुलिश नहीं है जिसको आप लेके एकदम से मतलब रॉकेट की तरफ मार्केट ऊपर चला जाएगा। मार्केट के पास आगे आने वाले छः से आठ महीने, इवन 2024 मई तक मार्केट के पास कंटिन्यूसली इवेंट हैं, आपको कंटिन्यूसली इलेक्शंस हैं, फोर स्टेट सिलेक्शन है, टू है, फिर आपको नेक्स्ट पीएम वाले जो इलेक्शंस होते हैं वो भी हैं। तो मार्केट के पास इवेंट है और मार्केट के पास करेक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा जगह है। तो मुझे एक्सपेक्टेशन ये है कि इस साल आपको मार्केट एक बार थर्टी टू फाइव हंड्रेड तक भी बैंक निफ्टी जाता हुआ दिखाई दे सकता है और निफ्टी वही पंद्रह हज़ार पाँच सौ तक भी जाता हुआ दिखाई दे सकता है। वहाँ पे आपके पास एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि बाइंग की, बट फिलहाल जो मेरे को एक्सपेक्टेशंस लग रही है वो एक डीप करेक्शन की लग रही है आगे आने वाले मंथों में। तो मैं थोड़ा सा ऊपर के लेवल पे थोड़ा सा क्या कर सकता हूँ, शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर सकता हूँ, जो कि पोजिशनली हो सकती हैं, कॉल सेल कर सकते हैं हम आगे आने वाले मंथ्स की। तो ये चीज़ आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। और ऊपर के लेवल पे मैंने भी काफ़ी अच्छी प्रॉफिट बुकिंग करी है, ये फोर्टी टू थाउजेंड पे और अठारह हज़ार के ऊपर। क्यों? क्योंकि आप लोगों को सभी को पता है कि जो प्लॉट मैंने लिया है उसकी डील के लिए पैसे चाहिए थे, तो वो डील कंप्लीट हुई, वहाँ पे one point seven C R गया है और अभी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ है, तो कंस्ट्रक्शन के लिए ऑलमोस्ट वन सी आर का अभी रिक्वायरमेंट है जो कि धीरे धीरे उसमें लगेगा। तो फ़िलहाल तो मेरे पास पैसे नहीं हैं, तो मैं स्टॉक्स बेच के प्रॉफिट बुकिंग करी है। अभी बीबी के अकाउंट से ट्रेड कर रहा हूँ, उसी के पास थोड़े बहुत पैसे हैं, उन्हीं से ही ट्रेड कर रहा हूँ, छोटी मोटी जो भी कर रहा हूँ। तो फ़िलहाल अगले तीन से छः महीने थोड़ा सा कह सकते हैं कि हमारा जो हाथ है वो थोड़ा सा क्या है, टाइट है, ठीक है ना। तो देखते हैं मार्केट अगर कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी देता है, लेट सपोज ये फोर्टी थ्री थाउजेंड तक चला जाता है और निफ्टी अठारह हज़ार पाँच सौ तक चला जाता है, तो वहाँ पे हम पोजिशनल एक कह सकते हैं कि एक शॉर्ट बना सकते हैं जिसमें कि पैसे बन सकते हैं। बट फ़िलहाल तो सारी चीज़ें इंट्राडे ट्रेडिंग के बेसिस पे ही चल रही हैं और देखते हैं मार्केट क्या अपॉर्चुनिटी देता है। बड़ा करेक्शन आता है तो डेफिनेटली अपॉर्चुनिटी बन सकती है। ऐसे साइडवेज करेक्शन में और ये रैंडमली मूवमेंट में क्या होता है, बड़ा आप एग्रेसिव ट्रेड नहीं कर सकते हो, यहाँ पे आपका ज़्यादा पैसे नहीं लगा सकते हो, आप कम ही पैसों से ट्रेड करना पड़ता है। तो ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। तो आई होप आपको बैंक निफ्टी का पूरी एनालिसिस यहाँ पे समझ में आ गई होगी और ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन करेंटली भी अगर देखें जाके तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में आपको दिखेगा कि डाउ फ्यूचर फ्लैट है, नैस्डैक फ्यूचर फ्लैट है, यूरोपियन मार्केट भी फ्लैट है, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेकर आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।